Uttar Pradesh के सिद्धार्थनगर से एक सनसनीखेज घटना सामने आई। एक महिला का आरोप है कि आप उसके साथ एंबुलेंस में छेड़छाड़ हुई। इतना ही नहीं, एंबुलेंस कर्मियों ने उसके बीमार पति को ऑक्सीजन हटाकर उसे बाहर फेंक दिया, जिसकी वजह से गोरखपुर मेडिकल कॉलेज में इलाज के दौरान पति की मौत हो गई। ये घटना 30 अगस्त की रात की है। पीड़ित महिला के मुताबिक उनके पति की तबीयत कुछ दिनों से खराब चल रही थी। पति को लेकर वह मेडिकल कॉलेज गई। कुछ दूर चलने के बाद एंबुलेंस चालक ने उन पर आगे की सीट पर बैठने का दबाव बनाया। उसके बाद ड्राइवर और उसके साथी ने छेड़खानी शुरू कर दी। विरोध करने पर उनके पति का ऑक्सीजन हटाकर उन्हें सुनसान जगह पर छोड़ दिया गया। पीड़ित महिला का आरोप है कि बस्ती में मौजूद पुलिसकर्मियों ने एंबुलेंस कर्मियों को पकड़ने की कोई कोशिश तक नहीं की। रणवीर मेरे सहयोगी इस वक्त हमारे साथ जुड़ रहे हैं। रणवीर, मुझे नहीं समझ में आ रहा कि किन शब्दों में इस घटना को बयान किया जाए। इससे ज़्यादा कहा जाए कि मानवता को शर्मसार करने वाली घटना हो नहीं सकती। अभी इस पर जो आरोप लगे हैं उसकी जांच कहां तक पहुंची है और क्या कार्रवाई हुई?
देखिए, ये मामला पहले समझा देते हैं। ये सिद्धार्थनगर की एक महिला जिसके पति का नाम हरीश है, उसकी तबीयत खराब थी और सिद्धार्थनगर के अस्पताल से वो महिला उसे बस्ती ले आई। बस्ती मेडिकल बस्ती के अस्पताल में कहा गया कि इनकी तबीयत ज़्यादा ख़राब है और इनको लखनऊ लाओ। और लखनऊ के एक बड़े अस्पताल में जब वो पहुंची, सरकारी अस्पताल में, तो वहाँ बेड खाली नहीं था, इसलिए महिला ने एक निजी अस्पताल में अपने पति को भर्ती कराया। अब जब पति को भर्ती कराया तो वहाँ खर्च बहुत ज़्यादा आ रहा था और वो महिला वो खर्च वहन करने की स्थिति में नहीं थी। ऐसे में उसको लगा कि अब सिद्धार्थनगर ही ले चलते हैं और सरकारी अस्पताल में एडमिट करा करके अपने पति का इलाज कराएंगे। इस बीच एक एंबुलेंस किया और एंबुलेंस के जो चला ड्राइवर था और उसका एक सहयोगी, उसने कहा कि पुलिस वाले कई बार परेशान करते हैं, इसलिए आपको आगे बैठना होगा। और महिला का आरोप है कि उसको एंबुलेंस में आगे बिठाया गया और उसके बाद छेड़खानी की गई। महिला के विरोध करने पर पति का जो ऑक्सीजन मास्क था उसको हटाया गया और बस्ती पहुंचते पहुंचते उसके पति को और महिला को दोनों को वहां से एंबुलेंस से फेंक दिया। महिला ने इसकी शिकायत की। शिकायत के बाद पुलिस वाले आए, कॉग्निजेंस लिया ज़रूर, लेकिन गिरफ्तारी नहीं हुई। और उसके बाद जब पति को फेंका तो पहले से ही तबीयत खराब थी, ऑक्सीजन निकाला गया था और उसके बाद फेंक दिया तो स्थिति बिगड़ी तो उसको गोरखपुर मेडिकल कॉलेज ले गए जहां उसकी मौत हो गई। अब महिला ने एफआईआर कराई है लखनऊ में और लखनऊ में एफआईआर होने के बाद जो संबंधित एंबुलेंस और उसके चलाने वाले और उसका साथी, उसकी तलाश हो रही है। गिरफ्तारी की बात पुलिस करे, लेकिन जिस तरीके से एक बीमार व्यक्ति और उसके साथ उसके तीमारदार के तौर पे मौजूद महिला के साथ छेड़खानी हुई और उसके पर ऑक्सीजन हटाया गया, फेंका गया, निश्चित तौर पे निंदनीय भी है और कहीं ना कहीं उन पुलिस वालों पर भी सवाल उठ रहा है बस्ती में, जिनको तत्काल वहीं पर कुछ ना कुछ कार्रवाई करनी चाहिए थी एफआईआर का इंतज़ार करने की जगह। उनको भी कहीं ना कहीं इस पूरे मामले में बीच में लाया जाना चाहिए, उन पे भी कार्रवाई होनी चाहिए। और साथ ही जो आरोपी हैं, जो एंबुलेंस चलाने वाला और उसका साथी, इन पर तो निश्चित ही कहीं ना कहीं गिरफ्तारी करके एक बड़ी कार्रवाई की उम्मीद न सिर्फ वो महिला कर रही है, बाकी हम जैसे सभी लोग कर रहे हैं।
जी।
जी।
बहुत बहुत शुक्रिया रणवीर हमारे साथ जुड़ने के लिए।